TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Canadian हुकूमत की करंतना से मुतालिक कवानीन में नरमी, वैक्सीन लगवाने वाले होटल करंतना से मुस्तस्ना हो जाएंगे। कनाडा आने वालों के लिए कोरोना टेस्ट की शर्त बरकरार है। कनेडियन सूबे ओंटेरियो में हुकूमत की लॉकडाउन में नरमी, सूबे दोबारा खुलने के पहले मरहले में दाखिल। हुकूमत की जानिब से सूरत हाल देख कर आने वाले दिनों में मज़ीद नरमी की जाएगी। कनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जी सेवन इजलास में शिरकत। इजलास के इख्तिताम पर अमरीकी सदर से भी मुलाकात करेंगे। कनाडा से अमरीकी सरहद दोबारा खोलने के मंसूबों पर तबादला ख्याल करेंगे। अमरीका में फायरिंग के वाक़यात थम न सके। रियासत टेक्सास में एक फ़ौजी बेस पर मुसल्लह हमला किया गया। फ्लोरिडा में फायरिंग का एक और वाक़या, हमलावर समेत तीन अफराद हलाक। टाइगर थ्री को रिलीज़ से कबल ही पहुंचने वाले नौ करोड़ के नुकसान की खबरों ने भी सलमान खान का पीछा न छोड़ा। सलमान खान का जल्द ही दो बड़े प्रोजेक्ट के ऐलान का फैसला। सलमान खान की जानिब से ऐलान जल्द ही किया जाएगा। भारतीय गुलकार इमरान खान गिरफ्तार। गुलकार को कोरोना एस ओ पीज़ की खिलाफ वर्जी करने के लिए गिरफ्तार किया गया। गुलकार दोस्तों के हमरा बैंड बाजे के साथ सालगिरह मना रहे थे। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लगवाने वाले कनेडियन और मुस्तकिल रिहायशी जल्द ही होटल करंतना से मुस्तस्ना हो जाएंगे। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लगवाने वाले कैनेडियंस और मुस्तकिल रिहायशी जल्द ही होटल करंतना से मुस्तस्ना हो जाएंगे। वफाकी हुकूमत का कहना है कि मुकम्मल तौर पर वैक्सीन लगवाने वाले कैनेडियन और सरहद उबूर करके कनाडा जाने वाले पी आर स्टेटस वाले अफराद को जल्द ही अपने करंतना मुद्दत के कुछ हिस्से के लिए होटल में क़याम करने की ज़रूरत नहीं होगी। वज़ीर सेहत पैटी ने कहा कि हुकूमत जुलाई के अवाइल में शुरू होने वाले मराहिल में कुछ पाबंदियों में नरमी की उम्मीद कर रही है। उन्होंने कहा कि मुकम्मल तौर पर टीका लगवाने वाले कैनेडियन और मुस्तकिल रिहायशियों को अब भी कनाडा आमद पर कोविड नाइन्टीन टेस्ट करवाना होगा और जब तक उनका टेस्ट मनफी वापस नहीं आता उनको करंतना करना होगा। ये मैट्रिक्स बहुत अहम अवामिल हैं क्योंकि हम सरहद पर इन तब्दीलियों पर अमल दरामद की तरफ बढ़ रहे हैं जिनकी हमें उम्मीद है कि जुलाई के अवाइल में इसका इतलाक़ हो सकता है।
कनाडा भर में कोरोना के वार तेज़ी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद तेरह लाख अट्ठानवे हज़ार दो सौ चौहत्तर तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतें पच्चीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर हो गईं, जबकि तेरह लाख तिरपन हज़ार एक सौ अड़तालीस अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख अड़तीस हज़ार सतहत्तर तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद आठ हज़ार नौ सौ इकतीस है। कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं, जहां कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद तीन लाख बहत्तर हज़ार चार सौ छिहत्तर है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार एक सौ छियासठ तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में केसेस की तादाद दो लाख से तजावुज़ कर गई। सूबे में दो लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनचास अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि दो हज़ार दो सौ बासठ अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ छियानवे तक जा पहुँची है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार सात सौ उनतीस है।
कैनेडियन सूबे ओंटेरियो में हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी की जा रही है, जिसके तहत बहुत सारी सरगर्मियों की महदूद पैमाने पर इजाज़त दे दी जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन में नरमी की जा रही है। जुम्मे के रोज़ से सूबा दोबारा खुलने के मंसूबे के पहले मरहले में दाखिल हो गया है, जिसके तहत बहुत सारी सरगर्मियों की महदूद पैमाने पर इजाज़त दे दी जाएगी। नई हुकूमत हिदायत के मुताबिक जुम्मे से दस अफराद को बैरूनी जगहों पर इकट्ठा होने की इजाज़त होगी, जिसमें शहर के पार्क, बैरूनी अवामी जगहें, पिकनिक टेबल और स्प्रिंगर मार्केट स्क्वायर में बिस्ट्रो टेबल और कुर्सियाँ शामिल हैं। बैरूनी सरगर्मियों में बैरूनी स्विमिंग पूल और स्प्लैश पैड्स की भी इजाज़त दे दी गई है। इसके साथ साथ मरहला एक बैरूनी मजहबी खदमात, ड्राइव इन थिएटर और बच्चों के लिए डे कैंपों की भी इजाज़त देता है।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जी सेवन इजलास में शिरकत के लिए बरतानिया पहुँच गए हैं। जी सेवन इजलास में कनाडा, अमरीका, बरतानिया, जापान, फ़्रांस, इटली और जर्मनी के अलावा यूरोपीय यूनियन भी शामिल है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कैनेडियन वज़ीर आज़म जी सेवन इजलास में शिरकत के लिए बरतानिया पहुँच गए हैं। ट्रूडो के दफ्तर का कहना है कि वो वबाई बीमारी के अलावा मौसमियाती तब्दीली पर भी ध्यान देंगे, जो उनके लिबरल हुकूमत के लिए एक अहम पॉलिसी है, और साथ ही मुआशी नमू और सिनफी मसावत और इंसानी हुकूक को फ़रोग़ देने के लिए मरबूत तरीकों पर भी। कनाडा उन ममालिक में भी शामिल है जिनके वज़राए ख़जाना ने टैक्स इस्लाहात पर दस्तखत किए, जिसमें आलमी सतह पर कम अज़ कम पंद्रह फ़ीसद कॉरपोरेट टैक्स लगाया जाएगा। वाइट हाउस ने इस बात की तस्दीक की है कि बाइडन और ट्रूडो जी सेवन सरबराही इजलास के इख्तिताम पर मुलाकात करेंगे और वो कनाडा से अमरीकी सरहद दोबारा खोलने के मंसूबों पर तबादला ख्याल करेंगे। दुनिया के सबसे ताकतवर जमहूरी ममालिक के कायदीन के अलावा कोई नहीं समझ सकता है कि ये काम कितना मुश्किल है। ट्रूडो ऑक्सफोर्ड आस्ट्राजेनेका शॉट की अपनी दो खुराकों में से एक वसूल कर कर सफ़र करेंगे। उनके दफ्तर ने बताया कि जब अगले हफ्ते वो वापस आएंगे तो ओटावा के एक होटल में वो तीन दिन तक करंतीन होंगे। जी सेवन में कनाडा, अमरीका और बरतानिया, जापान, फ्रांस, इटली और जर्मनी के अलावा यूरोपीय यूनियन भी शामिल है। समिट के मुबसरीन का कहना है कि इजलास में शामिल सरबराहान ममलिकत में ट्रूडो उस रहनुमा की हैसियत रखते हैं जिन्होंने जर्मनी की चांसलर एंगेला मैर्कल के बाद अपने अहदे पर तवील तरीन अरसे तक खिदमत अंजाम दी।
अमेरिका में फायरिंग के एक और वाक़े में हमलावर समेत तीन अफराद हलाक हो गए। हलाक होने वालों में दो साल का बच्चा भी शामिल है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
अमरीका में फायरिंग के एक और वाक़े में हमलावर समेत तीन अफराद हलाक हो गए। हलाक होने वालों में दो साल का बच्चा भी शामिल है। अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के शहर पाम बीच के ग्रोसरी स्टोर में एक शख्स ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में खातून और दो साल बच्चा हलाक हो गया। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुलजिम ने फायरिंग के बाद खुदकुशी कर ली। हुक्काम ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी हैं। दूसरी जानिब अमरीका की रियासत टेक्सास में एक फ़ौजी बेस पर मुसल्लह हमला किया गया। मफरूर हमला आवरों की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें जारी हैं। इत्तला के मुताबिक सैन एंटोनियो लेकलैंड फौजी बेस पर हमले में कोई हलाक या ज़ख्मी नहीं हुआ। वाक़े के बारे में तहकीकात का आगाज़ करवा दिया गया है। अमरीका की सबसे बड़ी बेसिस में से एक लेकलैंड में मुतय्यन कर्नल ब्राइन एस लोलेस ने कहा है कि नामालूम अफराद ने बेस के दाखिली दरवाजे पर फायरिंग की और फरार हो गए। मफरूर हमला आवरों की तलाश के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। मज़कूरा वाक़े की वजह से फौजी जोन को कुछ देर के लिए बंद रखने के बाद खोल दिया गया है। जानलेवा और मोहलिक तरीन आलमी वबा कोरोना वायरस का फैलाव जारी है और गुज़िश्ता एक दिन में दुनिया भर में चार लाख से ज़ायद अफराद मुतासिर हुए हैं। इस जानलेवा वबा से दुनिया भर में अब तक सैंतीस अशारिया छः नौ लाख से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। अमरीका की जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के साइंस एंड इंजीनियरिंग के जारी करदा ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक दुनिया के एक सौ बानवे ममालिक और ख़ित्ते में गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान चार लाख चवालीस हज़ार सात सौ चवालीस नए केसेस रिपोर्ट होने के बायस दुनिया में कोरोना मुतासरीन की मजमूई तादाद सत्रह करोड़ सैंतालीस लाख इकहत्तर हज़ार एक सौ तैंतीस हो गई है, जबकि इस जानलेवा वबा की वजह से सैंतीस लाख उनहत्तर हज़ार चार सौ चौरानवे अफराद लुक़मा अजल बन चुके हैं। दुनिया में सुपर पावर समझे जाने वाले अमरीका में कोरोना वायरस की रफ्तार कुछ धीमी पड़ गई है। यहाँ कोरोना मुतासरीन की मजमूई तादाद तीन करोड़ चौंतीस लाख अट्ठाईस हज़ार चार सौ बारह हो गई है और इस मोहलिक तरीन वबा की वजह से पाँच लाख अट्ठानवे हज़ार सात सौ चवालीस से ज़ायद अफराद की अमवात हो चुकी है। भारत में एक दिन में कोरोना वायरस के मजीद इक्यानवे हज़ार केस जबकि तीन हज़ार चार सौ तीन अमवात रिपोर्ट हुई हैं। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में चवालीसवें नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात सात हज़ार पाँच सौ उन्नीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि ममलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद चार लाख बासठ हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस तक जा पहुंची है। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात अड़तालीस हज़ार पाँच सौ चौबीस तक जा पहुंची हैं, जबकि केसेस तिरपन लाख तेरह हज़ार अट्ठानवे हो चुके हैं।
बॉलीवुड के दबंग सलमान खान अपनी फिल्म राधे के फ्लॉप होने के बायस खबरों की जीनत बने हुए थे। ना सिर्फ ये बल्कि अपनी नई आने वाली फिल्म टाइगर थ्री को रिलीज़ से कबल ही पहुंचने वाले नौ करोड़ के नुकसान की खबरों ने भी सलमान खान का पीछा न छोड़ा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में।
बॉलीवुड के दबंग सलमान खान जल्द ही दो बड़े प्रोजेक्ट का ऐलान करेंगे। बॉलीवुड के दबंग सलमान खान अपनी फिल्म राधे के फ्लॉप होने के बायस खबरों की जीनत बने हुए थे। न सिर्फ ये बल्कि अपनी नई आने वाली फिल्म टाइगर तीन को रिलीज से कबल ही पहुंचने वाले नौ करोड़ के नुकसान की खबरों ने भी सलमान खान का पीछा न छोड़ा। अब दबंग खान से मुतालिक अच्छी खबर यह है कि वो अगले माह बड़े बजट के दो बड़े प्रोजेक्ट का ऐलान करेंगे। भारत में कोरोना वबा के बायस लगने वाले कर्फ्यू से कबल अदाकार ने फैसला कर लिया था कि तमिल फिल्म मास्टर के हिंदी रीमेक में जलवागर होंगे। ताहम कोरोना के बायस सूरत हाल यकसर तब्दील हो गई थी। अब एक बार फिर इस मुतालिक खबरें गर्म हैं, जबकि दूसरी फिल्म से मुतालिक भी सलमान खान जल्द ही ऐलान करेंगे, जो एक थ्रिलर मूवी होगी।
भारतीय मीडिया के मुताबिक पंजाबी गुलकार इमरान खान, जो कि खान साहब के नाम से भी मशहूर हैं, उनके तीन दोस्तों समेत कोरोना एस ओ पीज़ की खिलाफ वर्जी करने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारतीय पंजाबी गुलकार इमरान खान उर्फ खान साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। भारतीय मीडिया के मुताबिक पंजाबी गुलकार इमरान खान, जो कि खान साहब के नाम से भी मशहूर हैं, को उनके तीन दोस्तों समेत कोरोना एस ओ पीज़ के खिलाफ वर्जी करने के लिए गिरफ्तार कर लिया गया। भारत में कोरोना वबा की वजह से लॉकडाउन है और तकरीबात पर पाबंदी आयद है। पुलिस के मुताबिक गुलकार इमरान खान पंजाब के ज़िला कपूरथला के इलाके सतनामपुरा में गुज़िश्ता रोज़ रात के वक्त अपने दोस्तों हरप्रीत सिंह, दिलबाग मोहम्मद और एजाज के हमरा बैंड बाजे के साथ सालगिरह मना रहे थे, जबकि रात के वक्त कोरोना की वजह से कर्फ्यू लगा हुआ था। पुलिस ने उन तमाम लोगों को कोरोना एस ओ पीज़ के खिलाफ वर्जी करने पर गिरफ्तार किया है। सतनामपुरा के एस एच ओ ने गुलकार और उसके दोस्तों को गिरफ्तार करने की तस्दीक करते हुए कहा है कि उन्हें आई पी सी के सेक्शन एक सौ अट्ठासी और इक्यावन के तहत गिरफ्तार किया गया है। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता माह मई में भारतीय पंजाब के मारूफ गुलकार और अदाकार गिप्पी ग्रेवाल को भी उनके अमले समेत कोविड नाइन्टीन एस ओ पीज़ के खिलाफ वर्जी करने पर गिरफ्तार किया गया था। वो पाबंदी के बावजूद पंजाब के ज़िला पटियाला में फिल्म की शूटिंग कर रहे थे। इसके अलावा अप्रैल में बॉलीवुड अदाकार जिमी शेरगिल को भी पाबंदी के बावजूद पंजाब के शहर लुधियाना में फिल्म की शूटिंग करने के लिए गिरफ्तार किया गया था।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.